So, hey everyone, welcome to the second episode of this drawing. So, in the first episode, I have shown you the outline drawing. If you haven't seen it, you will find the link on the i-button and the bottom of the discussion box. That's why you will see it. Okay, so today I am going to start the shading tutorial. Today I am going to start the shading tutorial. The face, the skin portion of the portion of the face, I am going to show you today. So, let's not do much of this, let's start the drawing. So, I have used a sterile lumograph black pencil here. If you want to link to the bottom, I will provide you. That's why I can see it. So, you can do any pencil with any pencil, but you should have 2B, 4B, 6B, 10B, all the grades. Okay, so first of all, we will start the eye. First of all, we will start the eye. Okay, because the eye portion is a lot of dark portion, so the dark area is a lot of better. So, what will I do? I will give 8B pencil to a base layer. The first layer is not dark, the first layer is a base coating. Then, the second layer is the second layer, which I am giving you. Now it is dark. There is no left layer. Do not do any area, okay? I will do 2-3 layer layer, then it is smooth. Then, the white portion is not left. Then, the white portion, I have not left white portion. I also have a curve shade with 2B pencil. I have a little highlights. Then, I have also made some highlights. So, I will show you in real-time, so that you can understand what I am giving shade. देता हूँ ठीक है और यहां पर शेडिक में कोई ब्लेंडिंग का यूज ही नहीं होगा विदाउट ब्लेंडिंग अगर शेड करते हो ना तो शेड में टिक्स्चर रहता है एक आर्टिस्टिक फील आता है बरना बहुत ही फेड़ेट एक्दम फ्लैट दिखता है फोटो की तो फोटो की तरफ फीखा क्यों ड्रॉकर नहीं आप ड्रॉइंग कर रहे हो आर्ट बना रहे हो तो आर्ट को एक आर्टिस्टिक टोन लाऊ ना आइस्टिक स्टाइल लाऊ उसमें ठीक है तो मैं यहां पर वही करता हूँ तो यहां पर बाकी एरिया में 8B और जो वाइट पोर्शन होता है आख का उसमें 2B से मैंने टोन दिया एकदम सफेद नहीं छोड़ा यह ध्यान दो सफेद छोड़ता तो यहां पर हाइलाइट कैसे दिखाता राइट तो ऐसे मैं जो दूसरा आख है उसमें भी कर रहा हूँ पहले 8B से 1st लियर उसके बाद 2nd लियर में उस कि यह जो पोर्शन है ना आखों के ऊपर का पोर्शन थोड़ा ऐसे डार्क टोन में है तो यह पर आप लोग फोर्वी पेंसिल से दो एंगिल को फोकस करो का पर मैं किस एंगिल में शेट दे रहो और शेट जितना आप लोग घना दोगे और हलके हातों से दोगे शेट उतन किसी भी चीज में उसका जो एंगिल है उसको अगर मैच करके शेट दोगे ना तो और भी जाता रियलिस्टिक लगता है ठीक है यह आप लोग को ध्यान में देना है एंगिल को फॉलो करना है यह पर नीचे के पोर्शन में भी वही किया और हाइलेट जो है आइलेट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है हाइलेट को छोड़ना बहुत ही ज़रूरी है तो यह पर भी मैं वहीं कर रहा है है लेट को छोड़ा बहुत सारे जगाओ पर तो जो आपको पॉर्शन है अब यह पर आईब्रोस में मैं देखो क्या करो एट भी से पहले बेस लेयर दिया नीच लेयर में इसके ओपर डीटिलिंग करूंगा जैसे कि नाक में देखो नाक का जो यह साइट का राइट साइट का एंगल है उसे मैंने समझा बेस एकदम फ्लैट टोनिंग से या पर पहले ही आप लोगों को उसका जो टोन है उस एडिया का जो शैडो है या फिर लाइटने स इस तरीके से और उपर फूरेट को पॉर्शन में फ्लैट होरेजंटल शेड है तो वह एंगल का फोकस करते हुए जो थोड़ा डार्कर एडियास है उसमें मैंने फोर भी दिया पहले डार्क एडियास को कर लिया अब दिर दिर लाइटर पॉर्शन के तरफ जाओंगा वैसे करो देखो कितना हलके से कितना धीमे चाल में धीमे धीरे-धीरे मैं शेड देता हो या पर मैंने थोड़ा वियल टाइम में आप लोगों को दिखा दिया अब देखो अब जो लाइटर एडिया फेस में उसमें मैं शेड देरो कौन से बेंसल है टूबी या फिर अब ज्यादा गिड़ रहा है तो आप लोग थोड़ा हलका पेंसे लिए उस करो मैं एक दो ही प्रिशन नहीं देता तो उससे टूबी से भी हो जाता है ठीक है तो आप लोग यह ध्यान में देना है जो शेड है ना हो बहुत ही घना देना चाहिए ऐसे एक एक शेड एक द्रॉइंग स्मूथ दिखता है ठीक है यह ध्यान में देना देखो कैसे कर रहा हूं कि अध्यान में जो फर्स टोन किया था उसके ऊपर अब जाके डीटलिंग करूंगा कॉंसे पेंसल से एट बीस एट बीस अब देखो एक एक बालों का जो शेप है वह शेप को मैं मिलाने की कुशिश करो शेप को मिला कर यहाँ पर दूंगा ठीक है यह समझने की कुशिश क करो शेप में कॉंसें करो आप लोग बाल है तो एक एक करके कर रहा हो नहीं उससे अगर कोई एक शेप बन रहा है तो वह शेप को लाने की कुशिश करो यह ज्यादा रियलिस्टिक लगता है ज्यादा एक्चुल में मिलता है ठीक है यह पर स्किन में भी मैं अभी थोड़ा पहले तो वह एक बेस टोन कर दिया था अब जो हाइलाइट एडिया उसमें कुछ नहीं दूंगा पहले का लियर रह जाएगा और जो और भी ज्यादा डार्क एडिया उसमें मैं और टोन दूंगा तो ऐसे जो वह बन जाएगा अई होप आप लोग समझ चुके होगी कैसे करन तो यह पर जो आई ब्लोक का पॉर्शन है उसमें बाकी जो इडिया उसमें दूंगा एंगिल्स को देखो बहुत अच्छे से मैच करना बहुत जरूरी है ठीक है तो यह ऐसे हो गया अब देखो नीचे का जो स्किन का पॉर्शन है उसमें मैं शेड देना स्लाट करूंगा क जिस जिसलिज करें कि शेडिंग में जी ध्यान नहीं देता है घूस करो है था है हो एसे कंद के तो अच्छा नहीं होता है ठीक है दे को कैसे कर रहा हूँ झाल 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 झाल